तो मैं आज आपके लिए लेकर आई हूं ओमलेट जो आपनों को बहुत पसंद आएगा इस तरह से कर बनाएंगे आप लोग तो मैं पहले बता दूँगी कि इसमें मैंने क्या क्या डाला है और नमक और लाज में इसके लावा मैंने कुछ भी नहीं डाला है और यह हम लोग ल आप इसको जरूर ट्राइ करिएगा और इसको एक साइड़ी पगाईएगा मैं भी आपको दिखाऊंगी कि यह नीचे से कितना रेड रेड हो जाएगा और क्रिप्सी भी हो जाएगा जिसों खाने में तो बड़ा मजाता है तो आप इसे जरूर ट्राइगा अपने मैं उठ आपके देखती हूं इसको नीचे से और कोई भी मसाले ज़्यादा डालने की जरूरत नहीं है इसमें क्योंकि यह बिना मसालों के भी बहुत अच्छा लगता है और नमक और लाल में इसके लाबा कुछ भी ना डाली है तब भी यह बहुत अच्छा लगता है खाने में बस और भी आपको वीडियो भीजूंगी तो आप इसको जरूर प्राइब करिए आप यह देख रहे हैं ना कितना रेड रेड हो गया है नीचे से और इस तरह से आप भी बनाईए तो मैं चाहूंगी कि आप मेरे इस चैनल को ज़रूर लाइक करिए सब्सक्राइब करिए प्ली कि आपिश को एाप करिए टूर लाइब करिए एस तो dot प्राइब करिए थार लागी कि लिए करिए ते मत के आपक लिए ख़ इसका जबता है कि आपका दूरूर लाओ लाओ को जबता है लाओ तो झाहल चाहँ कि दूल